बिसमिल्लाइर रख्मानुर्ण रख्म, नुमेरिकल स्टार्ट कर रहे हैं, पेज नमबर 131 पर है, चप्रन नमबर 4 कर नुमेरिकल है, सबसे पहला नुमेरिकल है, जिसमें वह आफ से कह रहा है कि एक रेस्क्यू हेलिकॉप्टर है, वो ड्रॉप कर रहा है, पैकेज ऑफ एम यह जरा थ vegBoard मत कीजेगा, मेरी डाइग्राम कुछ आसे हैं तो यह एक हेलिकॉप्टर मैंने बना लिये हैं, एक हेलिकॉप्टर क्या कर रहा है, वो जमीन पर एक पारी है, उसके लिए क्या कर रहा है, उसके लिए है, राशवीरDS ट्रैवलिंग होर変। 40 meter per second से तो helicopter मैंने ये arrow बनागे बताया है कि वो horizontal direction में जा रहा है किस velocity सी जा रहा है 40 meter per second से अब मुझे बताया है projectile motion रखा है कि जो भी उसने हमें speed दी हुई है वो कौँ सी speed कैलाती है initial speed कैलाती है तो इसको मुझे क्या लेखना चाहिए this is equals to the V naught तो initial velocity horizontally हमने वो कह रहा है आपको numerical में कि horizontally उसने project किया ठीक है तो initial velocity का नम क्या होगा 40 meter per second यानि V naught उसका नाम है और उसकी value है 40 meter per second कि रहा है at height of 100 meter above the ground और जमीन से जो उसकी height है वो कितनी है 100 तो 100 meter उपर है ये helicopter तो उसने अगर horizontal direction में उसको project किया है तो आपको मैंने बताया था projectile में कि अगर हम किसी height से किसी projectile को horizontally project करते है तो वो इसरा curve लेता है जाके जमीन बे गरता है वो videos आपने जरूर देखनी है ठीक है ताकि concept आपक क्लियर हो तो जो भी velocity दी हुए है उसको आप V naught से present कर दीजए जो height दीए वो उसने दीए 100 meter part A में कह रहा है where does the package strike the ground relative to the point at which it was released जहां से उसको release किया और जहां जाके वो गिरा यह सारा horizontal distance कितना उसने cover किया तो यह X हमें मालूम करना है कि यह horizontal distance कितना है यहां से लेकर यहां तक कह लीजे जहां से उसने package को drop किया ठीक है helicopter ने जहां से उसको drop किया और जहां जाके वो गिरा तो मुझे बताइए अगर आपको यह numerical की theory याद है तो X किसके बराबर था X हमारे पास था V naught X multiply by T name it equation number 1 याद होगा इनिशाला आपको अचा अब मुझे बताइए V naught X क्या होता है velocity का horizontal component क्या है तो आपको यह बात याद है कि जब भी हम किसी object को horizontally project करते है तो सारी की सारी initial velocity initial का X component होता है so name it V naught X तो इसका मतलब है कि V naught X तो already हमें मालूम है कितनी है 40 meter per second है अब हमें चाहिए time time हमें वो चाहिए जिस time के अंदर यह जो projectile है यहां से जाके जमीन पर गिरा है यह time हमें मालूम करना है तो यह time मालूम करने का तरीका यह है कि मैंने आपको बताया था कि चाहिए आप इस projectile के time निकाल लो या free fall में वो जो straight निचा है वो time निकाल लो तो वो time जो है उसको निकालने का तरीका मैंने आपको equation वहाँ theory में discuss की थी कि आपने क्या करना है जो भी आपको height दी है या जो भी आपको vertical distance यह है उसको आप किस से divide कर दीजे 4.9 से divide कर दीजे तो आप मुझे बताइए मेरे पास height कितनी है मेरे पास 100 है तो मैंने इसको लिखा 100 divided by 4.9 और square root अबलाए कर दीजे तो जब 100 को आप 4.9 और square root करेंगे तो यह जो time आपके पास आता है या आता है 4.5 second ठीक है अब इस 4.5 second को equation number 1 में पूट कर देते है so x is equals to v naught x कितना है जो हमें velocity दी हुई है horizontal and vertical component of velocity of the package just before it hits the ground just before it hits the ground का मतलब यह है कि जो package आ के जमीन पर टकराया तो यह जो जमीन पर आ के strike किया है इसने ठीक है यह नदर आ रहा है आपको यह जिस velocity से आ के इसने strike किया वो velocity तो v है हमारे पास लेकिन उस velocity v का जो horizontal component है उसे हम कहते हैं vx और उसका जो vertical component थोड़ा इस तरीके से करके बना रहा हूँ उसे हम कहते हैं v y तो वो आपसे इस b part के अंदर पूच रहा है कि इस और उसकी वैल्यू कितनी है और velocity का जो vertical component है उसकी वैल्यू कितनी है velocity नहीं पूच रहा उसके horizontal and vertical component पूच रहा है तो अगर आप theory से familiar हों तो मैंने आपसे कहा था कि एक बार जो भी horizontal component बन जा है वो कभी change नहीं होता तो initial का कुछ horizontal component है वो तो सारी initial velocity है इस case में तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर vx initial का x component के बराबर है तो वो कितनी है हमारे पास 40 meter per second तो यह answer तो directly हमारे पास आ गया correct अब हमें क्या मालूम करना है वी वाई मालूम करना है तो वी वाई मालूम करना है तो वी वाई की equation अगर यादो तो वो थी v not y minus g t और मैंने आपसे कहा था कि जब भी किसी object को आप horizontally project करते हैं तो initial velocity सारी की सारी initial का x component बन जाती है जबके initial का जो y component होता है इस case में जो v not y है वो कितना होता है जिरो होता है initial का कोई vertical value नहीं होती तो अगर यह वाई ठीक है तो यहाँ पर हम लाकर इसको put करते हैं v y is equal to 0 minus g कितना है 9.8 और time already हम calculate कर चुके हैं 4.5 तो आप सिर्फ यह करना है कि यह 0 तो खतब minus में answer है 9.8 को आप 4.5 से आप multiply कर दीजे तो हमारा answer आ जाता है 44.1 and the unit is meter per second तो इस तरी के से numerical solve हो जाएगा अच्छा numerical number 4 के अंदर वो हम से कह रहे है कि a ball is thrown in horizontal direction from a height of 10 meter तो हमने एक height बना लिए यह देखिए इस height से एक ball है जिसको horizontal direction में throw कर रहे है और यह जो height है यह हमारे पास है 10 meter की तो मैं इसको height कह देता हूँ यह इसको y कह रहता हूँ this is equals to 10 meter right 10 meter की मेरे पास height है और वो कह रहा है कि with a velocity of 21 meter per second तो जिस velocity मैंने इसको horizontally project किया है यह velocity मेरे पास है 21 meter per second तो मुझे बताईएगा अगर हम horizontal direction में इसको project कर रहे हैं तो सारी की सारी जो velocity है यानि initial velocity को हम क्या लिखते हैं वी naught से तो अगर हम horizontal direction में प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो जो भी initial velocity है वो सारी की सारी initial का कौन सा component बन जाएगी x component बन जाएगी ठीक है और यहां पर जो initial का y component है वो कितना होगा 0 होगा बिल्कुली वह बात था जो मैंने थोड़ी देर पहले आपसे कही थी अब वो आपसे कह रहा है सुमेरिकल के अंदर how far will it hit the ground from its initial point on the ground जहां से हमने इसको initial point से hit किया और जहां जाकर यह जमीन पर गिरा है यहां पर तो कितना horizontal distance cover किया है यह x की value हमसे पूछ रहा है कि यह बतानी है यहां से लेकर यहां तक का distance आपको बताना है जिसे हम क्या कह रहा है x कह रहा है अब अगर यह बार ठीक है तो v0 x की value तो हम already जानते है क्या है जिस भी velocity से हमने project किया वो सारी कि सारी क्या होज़े कि v0 x so v0 x is your 21 meter per second अब हमें क्या चाहिए हमें time चाहिए कौँसर time चाहिए जिस time में इसको project किया और यह जाके जमीन पर land किया तो यह time निकालने का तरीका भी मैं already आप से discuss कर चुका हूँ कि उस time को निकालने का तरीका बड़ा असान सा है कि time निकालने का तरीका है कि आप square root लगाई है height यह जो कि आपको दी हो यह 10 उसको divide कर दीजिए 4.9 से जब भी आप 10 को 4.9 से divide करेंगे और जो भी आपके पास answer आएगा उसको आप v naught x से multiply करेंगे तो आपके पास किसकी value आजएगी? x की value आजएगी so मैं इस equation को ऐसे कर लेता हूँ कि so equation number 1 implies that मैं इसको ऐसे कर के लिख लेता हूँ कि x is equals to v naught x मेरे पस कितना है? देखिए v naught x क्या है? वही सार की सारी initial velocity so 21 इसको मैंने लिख दिया 21 multiply आपा है और time को मैं ऐसे लिख देता हूँ 10 upon 4.9 तो इसको जब मैं calculator के अंदर रखता हूँ तो जो मेरा answer आता है x का वो आता है 30 meters तो यह जो 30 meter है यह मेरे पास क्या आगे? यह मेरे पास horizontal distance की value आ गई ठीक है? असान सा है अब इसके जो दूसरा है नमेरिकल का उसके अंदर वो आपसे कह रहा है के and with what velocity मतलब कि जब यह जा के जमीन पर टकराया तो यह जो जा के जमीन पर टकराया है यह velocity V है इस जफ़ा यही velocity आपसे पूछ रहा है देखिए इस numerical में और इससे पहले वाले में जो फर्क है वो क्या था? कि जिस velocity से टकराया है उस velocity का horizontal और vertical component बताओ लेकिन इस वाले में कह रहा है कि जिस velocity से जा के टकराया है वो ही velocity बताओ तो अगर हम vector को जानते हैं तो हमें बता है के component जो हैं वो हैं VX और VY यह दो component हैं हमारे पास किस के velocity के तो अगर एक velocity दो component से मिलकर बन रही है तो उन component से वो कौन से component है? rectangular component है यानि वो दोनों component दूसरे बे कितने का angle बना रहे है? 90 का तो उससे जो velocity है उसको calculate करने का तरीका हम जानते हैं वो क्या होती है कि V आप लिखिए और square root apply कर दीजे पहले component पे square apply कीजे plus और दूसरे component पे square apply कीजे यह होगी आपके पास equation बन गई मेरा खाल है यह बात आपके समझ में आ रही होगी ठीक है? एक बार फिर समझ लीजे कि वो velocity जिस velocity के component है अगर वो component आपको मालूम हो तो उन component पे square करके root ले लीजिए vector के theory के मताबिक तो आप main vector मालूम कर लेते हैं इसका मतलब है इस दफ़र भी मुझे VX और VY चाहिए हैं वो निकाल के अलबता मैं equation number 2 में जब put करूँँए तो मेरे पास जब हम horizontally project करते हैं तो initial velocity सारी के सारी initial का x हो जाती है so V not x is 21 meter per second तो ये तो कोई issue नहीं था मालूम करना अब हमें मचाएए Vy की value तो Vy की value हम कैसे मालूम करेंगे उसी तरीके से formula apply कर दीजे V not y minus g t और V not y जो है वो हमारे पास किसके बराबर is 0 minus g कितना है 9.8 और time हम कर चुके हैं वो हमारे पास 10 upon 4.9 ठीक है ये मैंने जो time अभी आपको यहां बताया था के under root 10 upon 4.9 वो calculator नहीं है तो मैं इसको directly इसी तरीके से लिख रहा हूँ या पर अच्छा जी अब मैं जब minus 9.8 को multiply करता हूँ इससे तो मेरे पास जो v y का answer आ जाता है वो answer मेरे पास आता है 14 meter per second ये मेरे पास आ रहा है तो v y भी मेरे पास value आ चुकी है v x की value मेरे पास है put कर दीजे equation number 2 के अंदर so equation number 2 के अंदर हम put करेंगे so equation number 2 implies that तो मेरे पास velocity क्या बन जागी class v is equals to under root apply कीजिए सही है x component मेरे पास कितना है 21 तो apply कर दीजे square horizontal vertical component मेरे पास कितना आया है ये minus में से हो रही ठीक है क्योंकि ये minus में तो minus 14 और उसके उपर square so इस square की वाज़ा से ये already minus भी क्या हो जागा खतम हो जागा मेरे पास तो जब मैं इसको calculate करता हूँ calculator में रखे बढ़के simple सा है तो मेरे पास जो velocity आती है वो मेरे पास आ रही है 25.23 meter per second तो ये मेरे पास answer आ चुका है किसका कौन सी velocity से जिस velocity से हो जाके टकराएगा